Population and development. Population and development एक ऐसा टॉपिक है जो Political Sociology के हर स्टूडेंट के लिए समझना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि किसी भी जगह की जो सोशियोलॉजी डिज़ाइन होती है उसमें इंडिविजुअल का रोल, इंडिविजुअल और माशरे का आपस में जो रिलेशनशिप है उसकी डिबेट है। तो ऐसी ही पॉपुलेशन एंड डेवलपमेंट का जो टॉपिक है ये Political Sociology का एक इंतहाई अहम तरीन टॉपिक, क्योंकि जहाँ लोग, जहाँ आबादी जो है खुशहाल होगी वहाँ पर उस मुल्क की जो सोसाइटी है उसका अपनी रियासत के साथ ताल्लुक़ भी बेहतरीन फॉर्म में होगा। चुनाचे हम ये कह सकते हैं that throughout the old human history the world's population had grown slowly. By the beginning of the twentieth century it was only 1.6 billion people. But today, after only 110 years, the world's population has surpassed 7.5 billion people. And during this time, the world has witnessed tremendous development, including innovation in healthcare, education, infrastructure, and technology. But more than 2 billion people still live in poverty and remain left out of this progress. With the passage of time, दुनिया में हर शोबे के अंदर बहुत सी तरक्की हुई है। मुल्क की जो हुकूमतें होती हैं उनकी कोशिश ये होती है कि वो हेल्थ के फील्ड में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करें ताकि अपने लोगों को बुनियादी जो हेल्थ के मामलात हैं उसमें उनको फैसिलिटेट किया जा सके, ताकि लोग जो हैं वो अगर सेहतमंद होंगे तो रियासत सेहतमंद होगी। इसी तरीके से एजुकेशन, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, टेक्नोलॉजी है, ये वो सब मैदान हैं जिनमें with the passage of time बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हमें देखने को मिल रही है। लेकिन इसके साथ साथ जो हकीकत है और जो एक तल्ख हकीकत है वो ये है कि दुनिया में अभी भी बहुत बड़ा नंबर है पॉपुलेशन का थ्रू आउट द वर्ल्ड जो पावर्टी लाइन से नीचे है। वो लोग जिनको बुनियादी ज़रूरियात भी मयस्सर नहीं है, और ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, एक बहुत बड़ा चैलेंज है दुनिया के लिए और दुनिया के अंदर जो मुख्तलिफ मुल्क हैं उनकी क़यादतों के लिए भी। और जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो क्या है, that the leaders of the world face today is to reduce poverty and inequality and improve people's life without compromising the environment and the well-being of the future generations.
अब दुनिया के अंदर जो मुख्तलिफ मुल्क हैं उनकी क़यादत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या है कि वो अपने लोगों को उस पावर्टी लाइन से तो ऊपर लेकर आएँ, उनकी उनके हालात को बेहतर करें, उनकी सिचुएशन को इम्प्रूव करें, लेकिन किस तरीके से कि दुनिया में जो एनवायरनमेंट है, एनवायरनमेंट भी डैमेज ना हो, यानी टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट के पैरेलल जो सिचुएशन डेवलप होती है, अगर वो भी अनप्लान्ड किस्म के प्रोजेक्ट्स लगाएंगे सिर्फ अपने लोगों को पावर्टी लाइन से ऊपर लाने के लिए, तो दुनिया में माहौल जो है वो ख़राब होगा। तो आबादी को भी बेहतरीन हालत में रखना और उसके साथ साथ माहौलियाती जो मसाइल हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए प्लानिंग करना इस वक्त हर मुल्क की लीडरशिप के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। Because at the same time, uh, world population continues to increase by more than 80 million people a year, with most of the growth occurring in the world's least developed uh, countries. And by 2020, as per the UN uh, estimation, uh, world's population will increase to 9.6 billion people and will continue to grow through 2100.0. One. अब ये ये जो सिचुएशन है, अगर हम ये देखें कि जिस तरह के फैक्ट्स एंड फिगर्स दुनिया के मुख्तलिफ़ अदारे दे रहे हैं और जिसमें यूएन की तरफ से जो प्रोवाइडेड डेटा है उसके अंदर ये बहुत ज़्यादा अलार्मिंग है कि जिस स्पीड से पॉपुलेशन बढ़ रही है पूरी दुनिया के अंदर, इस बढ़ती हुई आबादी को वसाइल मुहैया करना, क्योंकि जो मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन है वो कहाँ पर है या कहाँ ज़्यादा रफ्तार से बढ़ रही है, वो ममालिक जो स्टिल तरक्की पजीर ममालिक हैं, जहाँ पर अभी भी सूरत हाल बहुत बेहतर नहीं है। अगर वहाँ आबादी ज़्यादा तेज़ रफ्तारी से बढ़ेगी तो फिर वसाइल मुहैया करना बढ़ती हुई आबादी को तनासुब से ये और ज़्यादा संगीन सूरत हाल इख्तियार हो सकती है पूरी दुनिया के अंदर, अगर आबादी और वसाइल के अंदर जो इनका जो तनासुब है वो मुनासिब ना रहा और फ़र्क बढ़ता चला गया तो तरक्की पजीर मुल्क और उसके साथ साथ फिर पूरी दुनिया के लिए बढ़ती हुई आबादी एक बहुत बड़े चैलेंज में कन्वर्ट हो जाएगी। Because this continued growth has uh, strong uh, implications for health, well-being and economic development. Definitely जितनी तेज़ी से आबादी बढ़ेगी उसका सबसे बड़ा चैलेंज ही कौन सा क्रिएट हो रहा है कि हेल्थ।
की जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं लोगों की, उसके साथ कैसे मैच किया जाएगा। फिर उसके साथ साथ जो वेल बीइंग है, यानी लोगों की मुकम्मल ओवरऑल जो सिचुएशन है उसको कैसे इम्प्रूव किया जाएगा। अगर तनासुब जो है उसके दरमियान मुनासबत ना रही तो यकीनन सूरत हाल जो है वो संगीन से संगीन तर होती चली जाएगी। और उसके साथ साथ जो डिस्टर्ब हो रहा है वो है इकनॉमिक डेवलपमेंट का पैकेज पूरी दुनिया के अंदर। इसी तरीके से how does population growth affect national development and what must be done to manage the challenges of population growth. अब एक जो सबसे संगीन मसला है जो एक सवाल की शक्ल में हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं वो ये है कि जो पॉपुलेशन ग्रोथ है उसका नेशनल डेवलपमेंट के साथ कैसे रिलेशनशिप बनाया जा सकता है, और फिर उसके साथ साथ जो पॉपुलेशन ग्रोथ से जो चैलेंजेस हर मुल्क को दरपेश आ रहे हैं उनको कैसे टैकल किया जा सकता है। Because through better understanding of the population development connections as well as uh, the right investments, nations can ensure a better life for the people today and future generations. अब कहाँ पर मुल्क जो हैं प्रॉपर इन्वेस्ट करें, किस शोबे के अंदर, कि जहाँ इन्वेस्ट करने से वो अपने लोगों को उसका फ़ायदा पहुँचा सकें। ज़ाहिर है इसके लिए मुल्कों के long term planning, proper policy making की ज़रूरत है, और पॉलिसी मेकिंग जो है वो हर हुकूमत की बुनियादी ज़िम्मेदारी है कि वो ये देखे कि वो पॉपुलेशन और डेवलपमेंट के जो दो कॉन्सेप्ट्स हैं उनमें किस तरह से रिलेशनशिप बना सकती हैं हुकूमतें, क़यादतें जो हैं वो इस बढ़ती हुई आबादी के साथ रिलेटेड जो मसाइल हैं उसको मैनेज करने के लिए क्या शॉर्ट टर्म, क्या लॉन्ग टर्म प्लानिंग कर रही हैं। ये बहुत सारे एरियाज़ हैं जो Political Sociology के स्टूडेंट के लिए ना सिर्फ समझना ज़रूरी है बल्कि इनके मुनासिब जवाबात ढूंढना भी Political Sociology के स्टूडेंट के लिए बहुत अहम है।